टूडेश्टोपिक फीमर फैक्टर जो आज का मारा पोइंट रहेगा उसमें हम डिसकस करेंगे फीमर का एक्सरे करते समय फैक्टर कितना रखें तो वीडियो की सुरुवात करते हैं सबसे पहले फैक्टर रिकार्डिंग बात करते हैं अगर कोई भी आप 800 मेकी मसींग के सबसे पहले अगर आप 800 मेकी मसीन पर वर्क कर रहे हैं तो वहाँ पर जो के वीपी यूज करिए बोडी की थिकनेस के हिसाब से जैसे की एज एकोर्डिंग भी होती है अगर आप एडल्ट में कर रहे हैं तो वहाँ पर जो नॉर्मल में एडल्ट में आप के वीपी हैं अगर वहीं पर कोई छोटा वेवी है यह हम बात करें तीन साल से लेके दस साल के बीच में तो वहाँ पर अगर फीमर का कोई भी एक्सरे करने जा रहे हैं तो वहाँ पर जो आप फैक्टर रखेंगे के वीपी में वह नॉर्मन में यूज करिये 48 to 50 में यूज करिये 800 में की मसीन के उपर यहीं पर अगर हम बात करें MAS के रिकार्डिंग मिली एम्पेर सेकेंड कितना रखेंगे तो 56 के उपर आप 13 या 15 या 16 का यूज करिये MAS का यहीं पर बात करें 48 या 50 के उपर MAS कितना रखेंगे तो यहाँ पे आप normal में यूज़ करिए 10 या 30 का यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे 1.0 आपको focus करना है कि यहाँ पे FFD जो होए वो आपकी जादा से जादा increase ना हो यहाँ पे जो FFD normal में यूज़ करेंगे 80 cm या 85 cm